इस लेक्चर में हम बेसिक रूल्स ऑफ प्रोबेबिलिटी के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जो है वो प्रोबेबिलिटी क्या है इसको रिकॉल करते हैं। The probability of a specific event is the, uh, is the ratio of the number of times a specific event occurs to the total number of events. यानी हम प्रोबेबिलिटी को इस तरह लिख सकते हैं, अगर हमारे पास कोई आयथ इवेंट हो रहा है, आयथ इवेंट, तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है मैं उसे पी आई कह देता हूँ, और ये इवेंट एन आई टाइम्स हुआ है और total number of events, all जो इवेंट्स हैं वो मेरे पास अगर कैपिटल एन हो तो ये मेरे पास प्रोबेबिलिटी का फार्मूला आएगा। यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ आयथ इवेंट जो है वो क्या होगी, वो इस फार्मूले से मैं फाइंड आउट करूँगा। चलें अब सबसे पहले एडिटिव रूल ऑफ प्रोबेबिलिटी पढ़ते हैं। ये रूल जो है ये एप्लीकेबल है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स के ऊपर। अब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स कौन से हैं, यानी जो ए म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स वो इवेंट होते हैं कि अगर एक इवेंट हो रहा है तो दूसरा उसी टाइम पर, सेम टाइम पर मुमकिन नहीं है, और अगर दूसरा हो रहा है तो पहला मुमकिन नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर, अ, एक स्टूडेंट जो है वो एक वक्त में क्लास में होगा अगर, तो उसी वक्त में वो कैंटीन में नहीं पाया जा सकता, और अगर वो कैंटीन में है तो वो क्लास में नहीं पाया जा सकता। यानी वो किसी एक जगह पर पाए जाने की उसकी प्रोबेबिलिटी होगी, दूसरी जगह पर उसकी पाए जाने की प्रोबेबिलिटी नहीं होगी। यानी वो साइमल्टेनियसली एक ही वक्त पर दोनों जगहों पर उसकी पाए जाने की प्रोबेबिलिटी आप नहीं फाइंड आउट कर सकते, यानी ये इवेंट पॉसिबल नहीं है। ऐसे इवेंट को हम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट कहते हैं। चलें अब हम एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास एक बॉक्स है जिसका वॉल्यूम वी है, उसके अंदर हमने दो small volume element delta V one और डेल्टा वी टू लिए हैं। अब हम सपोज करते हैं कि हमारे पास एक पार्टिकल है और वो इस वी वन रीजन के अंदर है, और एक अगर वो वी वन रीजन के अंदर है, डेल्टा वी वन रीजन के अंदर, तो वो डेल्टा वी टू रीजन में नहीं हो सकता, और अगर वो डेल्टा वी टू रीजन में है तो वो डेल्टा वी वन रीजन में नहीं हो सकता। ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं। अगर हम इस पार्टिकल को फाइंड करते हैं एन टाइम्स, यानी हमारे पास एन ट्रायल्स हैं उसको फाइंड आउट करने के, और उनमें से वो एम वन टाइम्स जो है वो डेल्टा वी वन में पाया और एम टू टाइम्स जो है वो डेल्टा वी टू में पाया गया। तो अब वी वन में पाए जाने की उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, P one number of times ये डेल्टा वी वन में पाया गया M one divided by total number of trials, हमने एन किए थे तो एन।
ठीक है। इसी तरह पी टू यानी वॉल्यूम टू में पाए जाने की probability M two over N होगी। लेकिन अगर कोई आपसे ये कहे कि इसकी we one और we to दोनों में से किसी एक में पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है, यानी आप घर से यूनिवर्सिटी आ चुके हैं, अब आप क्लासरूम में पाए जाएं या आप कैंटीन में पाए जाएं, आपकी दोनों में से किसी एक जगह पर पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है, क्योंकि आपके पेरेंट्स की तरफ से तो आप यूनिवर्सिटी में पाए जा रहे हैं, ठीक है। तो अब आप इन दोनों में से किसी एक में पाए जाने की प्रोबेबिलिटी आपका यूनिवर्सिटी में पाए जाना ही है। तो अब आप क्या करेंगे, या तो डेल्टा we one में पार्टिकल पाया जाए या डेल्टा we to में पाया जाए वॉल्यूम एलिमेंट में। तो एम वन टाइम्स वो, अ, we one में पाया गया है, एम टू टाइम्स वो डेल्टा we to में पाया गया है, तो दोनों के टा-, नंबर्स को ऐड किया, डिवाइडेड बाय टोटल ट्रायल्स जो हैं वो एन से डिवाइड किया। अब ये एलसीएम ओपन करेंगे, ये M one over N plus M two over N हो जाएगा। तो अगर आप इसको देखें तो ये बेसिकली है क्या, इसको ये पी वन है एम वन ओवर एन और ये पी टू है, तो आप इसको सिंपली ऐड करके लिख सकते हैं। तो इसका मतलब है कि जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स होते हैं, ठीक है, उनकी जो प्रोबेबिलिटीज़ हैं वो एड अप हो जाती हैं। तो अगर यहाँ पर ये स्मॉल वैल्यू, अ, वॉल्यूम एलिमेंट दो होने के बजाय कोई तीन हो, यानी यहाँ पे और यहाँ कोई ऐसे पाया जाए, ये म-, चार हों, पाँच हों या अप टू एन हो, तो इनकी probability P one, P two, P three, P four, P five up to P N होगी। तो इसकी जो टोटल प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, तो वो P is equal to P one plus P two plus P three up to P N, तो summation I is equal to one to N P N हो जाएगी। तो ये हमारे पास प्रोबेबिलिटी आ गई। तो ये चूँकि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स थे तो इनकी प्रोबेबिलिटी जो है वो एडिटिव रूल के तहत होगी, यानी कि प्रोबेबिलिटी जो है वो एड अप होंगी। एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास एक वेल शफल्ड जो है वो पैक ऑफ कार्ड्स है, 52 कार्ड्स हैं, ठीक है, हम उसमें से एक कार्ड ड्रा करते हैं। अब हमने ये बताना है कि ये जो प्रोबेबिलिटी क्या है उस कार्ड की जो हमने ड्रॉ किया है, कि वो कार्ड या तो एस हो या जोकर हो, इन दोनों में से कोई एक कार्ड होना चाहिए, ठीक है। तो अब 52 कार्ड्स हैं हमारे पास, टोटल कार्ड्स कितने हैं 52। अब इन 52 कार्ड्स में से हमारे पास चार जो होते हैं वो एसीज होते हैं, इसी तरह चार ही हमारे पास जो हैं वो, ए, जोकर्स होते हैं।
ठीक है ना। अब फोर ही हमारे पास जो होते हैं वो जोकर्स होते हैं। तो अब एस को फाइंड आउट करने की probability P one M one यानी कि अब हमारे पास फोर है तो four over fifty two one over thirteen. और जोकर को फाइंड करने की भी probability M two over N यानी four over fifty two one over thirteen. तो अब ये चूंकि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं तो अब इनकी प्रोबेबिलिटी क्या है, यानी अगर एस निकला है, एक कार्ड निकाला है ना, या तो वो जोकर होगा या वो एस होगा, इन दोनों में से कोई एक होगा। तो दोनों एट ए टाइम नहीं हो सकता, एक कार्ड है दोनों एट ए टाइम नहीं हो सकता। तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो इनकी प्रोबेबिलिटीज एड अप हो जाएंगी, P one plus P two हो जाएगा, तो ये P is equal to one over thirteen plus one over thirteen जो है वो टू ओवर थर्टीन आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास मल्टीप्लिकेशन रूल, यानी जॉइंट प्रोबेबिलिटी क्या क्या होगी। जो अब जॉइंट प्रोबेबिलिटी का जो रूल है यानी मल्टीप्लिकेशन रूल जो है ये एप्लीकेबल होता है इंडिपेंडेंट इवेंट से, इवेंट्स पे, यानी ऐसे इवेंट जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करते हैं यानी साइमल्टेनियसली हो सकते हैं। यानी अब दो स्टूडेंट्स हैं, एक क्लासरूम में पाया जा रहा है तो दूसरा कैंटीन में पाया जा रहा है, तो ये चांसेस हैं कि दो, एक अहमद है और एक राशिद है, अगर राशिद जो है वो आ, क्लास में पाया जा रहा है तो अहमद जो है वो कैंटीन में पाया जा रहा है, तो ये दोनों पॉसिबल हैं at a time, same times में ये चीज़ें हो सकती हैं। तो अगर हमारे पास कोई ए पार्टिकल है और इसी तरह हमारे पास कोई बी पार्टिकल है, और अगर ए पार्टिकल का इसी delta V one volume element में पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जो है वो ये है, और बी पार्टिकल की डेल्टा we to में पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो हमारे पास ये है, तो अब इनकी जो जॉइंट प्रोबेबिलिटी होगी वो क्या होगी, वो जस्ट क्या होगी, इस में पाए जाने की पहले एलिमेंट यानी ए की प्रोबेबिलिटी, इसमें पाए जाने की दूसरे बी की प्रोबेबिलिटी, उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो P is equal to P one cross P two. अब ये मल्टीप्लाई ही क्यों होगी, चले हम इसको देखते हैं। Let suppose कि हमारे पास एन ट्रायल्स हैं, हमने एन ट्रायल्स किए और हमने देखा कि पार्टिकल ए जो है वो एम टाइम्स जो है वो डेल्टा we one में पाया गया, ठीक है, तो वो कितने टाइम्स पाया गया, एम टू, और पी टू यानी जो बी की उसी सेम टाइम में बी की जो प्रोबेबिलिटी है कि वो डेल्टा we to में पाया जाएगा वो पी टू है। तो अब कितने नंबर ऑफ टाइम्स जो हैं ये जॉइंटली जो है ये दोनों इवेंट हो रहे हैं, एम टाइम्स जो है वो डेल्टा we one में पाया जा रहा है पार्टिकल ए, और जो पार्टिकल बी है उसकी प्रोबेबिलिटी पी टू है। हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ से P two into M, M P two हो जाएगा divided by total number of trials N. तो ये एम ओवर एन, ये पी टू इससे मल्टीप्लाई हो गया, एम ओवर एन तो ये पी वन है, तो ये देखें P one into P two आपके पास आ गया। ये तो इसका मतलब है जो joint occurrence of two independent events हैं वो बराबर होती है उनके product of the independent event की प्रोबेबिलिटीज़ के। चलें एक एग्जांपल से इसको अंडरस्टैंड करते हैं। A dice was rolled twice, एक डाइस को आपने दो दफ़ा जो है वो रोल किया, अब दो दफ़ा किया तो आपको दो दफ़ा नंबर्स मिलेंगे, ठीक है। तो अब हमने ये बताना है what is the probability that these numbers are 3 and 5 precisely in that order, कि वो नंबर 3 है और 5 ही हैं प्रिसाइजली इसी ऑर्डर में। हमने एक डाइस को दो दफ़ा रोल किया है और वो 3 हैं या 5 हैं प्रिसाइजली, उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। यानी पहली दफ़ा रोल किया है तो 3 आया है, अब पहली दफ़ा जब उसको रोल किया एक डाइस को तो क्या आपके पास प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए, 6 साइड्स हैं डाइस की तो 1 टाइम ही 3 आ सकता है, तो 1/6। फिर जब आपने दूसरी दफ़ा डाइस को रोल किया है तब अगेन 6 साइड्स ही हैं और 5 के आने की प्रोबेबिलिटी भी 1/6 ही है। अब ये दोनों इवेंट जो हैं, ठीक है, अगर पहले इवेंट में 3 आ गया है तो दूसरे इवेंट में, ठीक है, 5 आ सकता है। ये इंडिपेंडेंट है, ये ला-, एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं है, इंडिपेंडेंटली अकर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इनकी जो जॉइंट अकरेंस है यानी कि वो 3 और 5 होने चाहिए, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, तो वो रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी इन दोनों की प्रोबेबिलिटी यानी P1 और P2 multiply हो जाएगा one by six into one by six, तो ये वन बाई थर्टी सिक्स जो है आपके पास प्रोबेबिलिटी आ गई। थर्ड है हमारे पास जी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। अब ये जो रूल है ये एप्लीकेबल होता है ऐसे इवेंट्स के ऊपर जो एक रो में, यानी एक इवेंट हुआ फिर उसके बाद नेक्स्ट है फिर नेक्स्ट है सो ऑन। तो where the outcome of successive events यानी जो नेक्स्ट आने वाले इवेंट हैं उनकी आउटकम जो है वो प्रीवियस इवेंट या फर्स्ट इवेंट के ऊपर डिपेंड करे। यानी अगर जो सेकंड वन है उसकी तो डेफिनेटली फर्स्ट इवेंट के ऊपर डिपेंड कर रही है, तो फर्स्ट इवेंट से पहले चूंकि कोई इवेंट नहीं है तो इसलिए वो किसी पर डिपेंड नहीं कर, यानी जो नेक्स्ट इवेंट होंगे पहले इवेंट के बाद वो सारे अपने से प्रीवियस इवेंट के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। यानी the probability of an event B to occur as the condition that event A has already been occurred is called conditional probability. यानी किसी इवेंट बी के होने की प्रोबेबिलिटी तब होगी अगर इवेंट ए ऑलरेडी हो चुका है, तभी वो इवेंट बी की प्रोबेबिलिटी आएगी। तो ये कंडीशनल है, यानी कुछ कंडीशन जुड़ी हुई हैं, यानी इवेंट ए का पहले होना एक कंडीशन है, तभी इवेंट बी की हमें प्रोबेबिलिटी पता चलेगी। हम इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। हम कहते हैं कि हमारे पास एक बॉक्स है जिसमें 5 रेड और 8 ग्रीन पेंसिल्स हैं।
अब हम कहते हैं what is the probability that on two successive draws the pencils taken out of the box are both green. यानी हमने दो दफ़ा बॉल, अ, पेंसिल्स निकाली हैं और दोनों दफ़ा जो है वो ग्रीन पेंसिल निकली है, इसकी प्रोबेबिलिटी बनाएँ। ठीक है, चलें अब चूंकि एट ग्रीन है और फाइव रेड है तो टोटल कितनी होगी, एट बाय फाइव, तो आपके पास एन जो है वो थर्टीन आया। और ग्रीन पेंसिल पहली दफ़ा जब निकाली तो वो इवेंट ए मैं उसे कहता हूँ फर्स्ट टाइम निकालेंगे तो पी ऑफ ए की प्रोबेबिलिटी क्या है, एट ए पेंसिल्स हैं ग्रीन, टोटल थर्टीन है तो एट ओवर थर्टीन। अब देखिए अब तो एक पेंसिल तो निकल आई, अब एट पेंसिल अगर निकल आई तो पीछे एट माइनस वन कितनी रहेगी, सेवन ग्रीन पेंसिल्स रहेगी। अब अगर कोई ये कहे कि जो सेकंड टाइम आपने पेंसिल निकाली है वो भी ग्रीन ही हो तो अब उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। अब ये बात जहन में रखें, अब टोटल जो एन है ये भी कम हो चुका है, यानी अब सेवन ग्रीन्स हैं और फाइव जो है सेकंड, अ, इवेंट के लिए आपके पास सेवन ग्रीन है और फाइव रेड हैं, तो अब टोटल आपके पास एन की वैल्यू जो है वो क्या है, ट्वेल्व है। तो सेकंड इवेंट के लिए अब सेवन में से उस आपने नेक्स्ट, अ, ग्रीन पेंसिल निकालनी है तो वो seven over five plus, अ, सेवन, तो ये सेवन ओवर ट्वेल्व। तो सेकंड इवेंट बी के होने की, यानी कि सेकंड टाइम भी आपके पास ग्रीन पेंसिल लिया है वो सेवन बाई ट्वेल्व है उसकी प्रोबेबिलिटी। यानी अब देखें पहली पेंसिल जो निकाल ली उसने टोटल नंबर ऑफ पेंसिल्स भी चेंज कर दी और ग्रीन पेंसिल्स भी चेंज कर दी, उसका नंबर भी कम कर दिया, यानी उसने इफेक्ट किया सेकंड इवेंट की प्रोबेबिलिटी को। तो ये कंडीशनल है, यानी पहला अगर हो चुका है तो ही फिर दूसरा होगा, ठीक है, और वो उसको इफेक्ट करेगा। तो अब आपके पास दोनों यानी ए और बी के की कंबाइंड जो प्रोबेबिलिटी है वो P A into P B multiply हो जाएगी, तो eight by thirteen into seven by twelve, ये आपके पास फोर्टीन ओवर थर्टी टू आ जाएगी। तो ये हमारे पास कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है जिसमें पहला इवेंट जो है वो दूसरे इवेंट की प्रोबेबिलिटी को इफेक्ट करता है। तो ये तो था हमारा आज का lecture basic rules of probability. उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी।